क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, पहले वो करे जो हमारे मॉड्यूल के, और इसमें लिख लेना टी वाई के वन, टी वाई के वन। पढ़े। From the following information extracted from the books of account of Imax Limited, मांग रहा है percentage change in EPS if sales increase by ten percent. कौन सा लेवरेज है? सेल्स के चेंज होने से ईपीएस में चेंज होता है, सेल्स सबसे ऊपर, ईपीएस सबसे कंबाइन। और भाई साहब हमको कंबाइन लेवरेज निकालना पड़ेगा, उसके लिए सबसे पहले फिक्स कॉस्ट दिया हुआ है, ईबीआईटी दिया हुआ है, ईबीटी दिया, तो कैसे करें? तो सुनो ना, कंट्रीब्यूशन कैसे आएगा भाई? ईबीआईटी में फिक्स कॉस्ट जोड़ देंगे तो कंट्रीब्यूशन आ जाएगा, कंट्रीब्यूशन मिल गया, ईबीटी मिल गया, तो क्या निकलेगा? कंबाइन, और कंबाइन लेवरेज को यूज करके ये निकल जाएंगे। सिंपल है वैसे, पर कर लेते हैं इज्जत के साथ, ठीक है। आईसीएआई का क्वेश्चन ऑफ कंट्रीब्यूशन ईबीटी और कंट्री कितना? Thirty one lakh fifty thousand. इसमें क्या जोड़ देंगे? Fix cost one fifty one five hundred. Divide किससे करेंगे? ईबीटी फोर्टीन लाख टू पॉइंट थ्री सिक्स। अब और एक कंबाइंड लेवरेज का फॉर्मूला आपको पता है, चेंज इन क्या बोला है, EPS, change in EPS sales, तो ये हमको मालूम है two point three six. Change in EPS निकालना है, सेल्स दिया टेन, चेंज इन ईपीएस निकल ट्वेंटी थ्री पॉइंट।
क्या मैं हूँ, टेंशन मत। क्वेश्चन नंबर फोर्टी। हाँ सर ये भी आ, है क्या क्वेश्चन? यस। क्या मैं लिख दो टी वाई के टू, मैं कंटिन्यू लेते हुए टी वाई टू और निकालना है हमको अर्निंग आफ्टर टैक्स। बेहतरीन प्रोडक्शन दिया है, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट दिया है, तो कंट्रीब्यूशन आ जाएगा टोटल कितना आ जाएगा? पच्चीस सौ इंटू, चलो तो इनकम स्टेटमेंट बना लेते हैं ना, दिक्कत क्या है यार। हाँ कहाँ से स्टार्ट करते हैं? कंट्रीब्यूशन से स्टार्ट करते हैं। कंट्रीब्यूशन पच्चीस सौ यूनिट्स वन फिफ्टी, चलो तो क्या माइनस करेंगे? फिक्स कॉस्ट क्या आ जाएगा हमारा? पी आई टी क्या माइनस कर, इंटरेस्ट क्या आ जाएगा? ई टी क्या माइनस कर, टैक्स क्या आ गया? ई टी, यही तो मांग रहा था। चलो एक चीज़ और लिख देता हूँ, टैक्स है थर्टी परसेंट, पी आई टी आ गया सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड। चलो मैं फिक्स कॉस्ट बता देता हूँ। पीटी कितना? One five six two five two.
ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी और इसमें है टी वाई के थ्री। और सुनो, इसमें ना हमको इनकम स्टेटमेंट बनाना है, इनकम स्टेटमेंट बना सकते हैं। तो सबसे पहले एक ही बनाते हैं। सबसे पहले क्या लिखा जाता है, सेल्स। कभी ना मार्जिन ऑफ सेफ्टी नाम सुना है आपने? हाँ तो सुना है तो बात खत्म। सेल्स में से क्या माइनस करोगे, वेरिएबल कॉस्ट कितना दिया है, कोई बात नहीं, क्या आ जाएगा ये, कंट्रीब्यूशन कितना परसेंट है, कंट्रीब्यूशन पच्चीस परसेंट। इसमें से क्या माइनस करोगे, फिक्स कॉस्ट, तो क्या आ गया हमारा पी आई टी नहीं दिया है क्या, इंटरेस्ट तो दिया है, इंटरेस्ट कितना है तीन हज़ार, तो यहाँ क्या आ गया हमारा ई बी टी, टैक्स भी दिया है, जो आएगा वो क्या आ गया एटी। कौन सा लेवरेज यूज, फाइनेंशियल लेवरेज जो कि कितना दिया है चार, उसको यूज कर सकते हो आप। चलो उसको यूज करते हैं। E F L is formula क्या है, I T divided by E B I T minus interest. ये कितना दिया है फोर, बी आई टी कितना दिया है नहीं दिया है, पर इंटरेस्ट तो मालूम है कितना तीन हज़ार।
चार हजार, ये कितना आ गया? हजार, ये आ गया चार सौ पचास, आ गया। आओ हिम्मत। मार्जिन ऑफ सेफ्टी तो पड़ा हुआ है आपका, तो यूज होगा यहाँ कहीं। प्रॉफिट मतलब ये, ये चलो कोई बस मेरी मदद करोगे थोड़ा। मार्जिन ऑफ सेफ्टी कैसे निकाला जाता, फॉर्मूला, फॉर्मूला बताओ। सेल्स, अच्छा कितना आ रहा है जरा बताओ। प्रॉफिट डिवाइडेड बाय पी, ये ना प्रॉफिट कौन सा वाला ले, कहाँ है हम, परेश भाई नहीं सोच लो, अभी टाइम दिया हूँ आपको आराम। सेल्स इंटू पीवी रेशो, अरे यार BP sales into PV ratio कुछ बोलते हैं, फिक्स कॉस्ट। तो सर सेल्स में से पीवी रेशियो मल्टीप्लाई किया तो कुछ आता है कंट्रीब्यूशन, तो sir contribution minus fix cost EBIT है ना, ईबीआईटी कॉन्ट्री। और ये क्या है, sales into PV ratio कॉन्ट्री यार। और, अ, ऑपरेटिंग लीवरेज का फॉर्मूला क्या था, उल्टा कॉन्ट्री, मतलब ऑपरेटिंग लीवरेज का एक फॉर्मूला है one divided by MOS. Sir ये कुछ दिखा, कुछ नहीं दिखाना, लिख लो। ऑपरेटिंग लीवरेज का मैंने कहा था ना, और एक फॉर्मूला रहेगा वन डिवाइडेड बाय एमओएस। और आपने बोला था डेरिवेशन में हमको ज़्यादा विश्वास नहीं है सर, इसलिए मैं डेरिवेशन पे ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा। डीओएल का फॉर्मूला है one divided by MOS.
सीधा लिखवाते नहीं, कहानी बताने की क्या ज़रूरत। अच्छा इसको लिख, नहीं ज़रूरत नहीं है, पर ठीक कभी काम आ गए तो कोई कहेगा क्या लॉजिक है भाई, बस कहेगा क्यों ऐसा। <laughs> तो इंस्टीट्यूट चेक करना चाहता है कि ग्रुप वन आपने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा। <laughs> अच्छा ग्रुप टू में है क्या? <laughs> फिर तो पक्का पढ़ा है। <laughs> मतलब सर बिना कॉस्ट के एफएम में दिक्कत पक्का होगी, ये तो मुझे एमओएस समझाना प- अच्छा आप ये कह रहे थे अगर हम चार हजार डिवाइडेड बाय कितना कर दे, एक सेकेंड, पच्चीस परसेंट, मैं कॉस्ट पे जाना नहीं चाहता। चार हजार डिवाइडेड बाय पच्चीस परसेंट, वो जो सेल्स निकलेगा उस सेल्स का नाम बीईपी सेल्स होगा। हाँ खैर, हम, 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 हम रिसर्च नहीं करना चाहते, हम रिसर्च मेरे, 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 मेरे एफएम में डीओएल का फॉर्मूला है one divided by MOS, बस। तो डीओएल निकाल लेते हैं। यहाँ पॉइंट टू जीरो आ गया फाइव। ठीक है, बात तो सही बोल, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट सही बोला था। सुनो सुनो जुगाड़ कि चार हज़ार डिवाइडेड बाय पीवी रेशियो किया तो क्या आ गया हमारा बीईपी सेल्स कितना आया था सोलह, सोलह हज़ार है बीस परसेंट, तो सोलह हज़ार डिवाइडेड बाय ट्वेंटी परसेंट तो अस्सी हज़ार सेल्स आएगा, कॉमन सेंस है। ठीक।
कंपनी बी का बना सकते हो, बना लो जल्दी से, क्या है घर में करो ऐसा कहूँ नहीं। गुड क्वेश्चन, क्या मैं बता दूं क्या?
और
टैक्स 3.45 अजीब सा लग रहा है, मेरे ख्याल से ऐसा तो कोई टैक्स होता नहीं है। तो मैं <laughs> एक सेकंड रुक जाओ। हाँ ठीक है, अभी गलती से आ गया था। हाँ फोर्टी सेल्स थर्टी सिक्स। ये क्वेश्चन पक्का रिवीजन करने का बनता है। तक जो क्वेश्चन करें तो उसमें अच्छा क्वेश्चन। टैक्स रेट कितना? फोर्टी फाइव परसेंट। हाँ हाँ फोर्टी टू टी बाई के उसके बाद वाला फोर। हाँ वो लिख देते। एक तो एग्जाम देकर आया है यार, और ऊपर कैपिटल स्ट्रक्चर दे रखा है, शेयर कैपिटल दिया, टेन परसेंट डिबेंचर दिया। बीस इक्कीस में सेल्स जो एक लाख, पहले कितना था? एक लाख बीस हजार यूनिट्स, अभी कितना हो गया? एक लाख। सेलिंग प्राइस कितना है? बारह। वेरिएबल कॉस्ट कितना है? आठ। और फिक्स कॉस्ट कितना है? दो लाख। और टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट। सबसे पहले डिग्री ऑफ फाइनेंशियल लेवरेज निकालना एक लाख बीस हज़ार यूनिट्स, एक लाख यूनिट्स, और फिर ऑपरेटिंग लेवरेज निकालना एक लाख बीस हज़ार यूनिट्स और एक लाख, और परसेंटेज चेंज इन ईपीएस। मुझे लगता है ये होमवर्क दे देना, कुछ है ही नहीं। Question number forty three, forty three मतलब टी वाई के फाइव, इसको पक्का बनाएंगे। सेल्स ऑफ टी एम बीस रुपये पर यूनिट बीस लाख, लाख क्या चीज़ है? अमाउंट। तो ये नंबर ऑफ यूनिट्स निकाल सकते हो अगर निकालने का। कंट्रीब्यूशन कितना दिया? दस। डीओएल दे रखा है कितना? Two point five, present level of output. Company does not have any preference share, अच्छी बात है। नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स कितना दिया है? एक लाख। टैक्स का रेट है fifty percent. Rate of interest on debt कितना है? सोलह परसेंट। कैलकुलेट द ईपीएस, पहले निकालना ईपीएस अगर सेल्स कितना है बीस लाख, और अमाउंट ऑफ डेट, और डेट का अमाउंट भी निकालना है। पच्चीस percent decline in sales will wipe out EPS. हाँ तो बना, मतलब ईपीएस जीरो रखना है। सुनो सुनो जुगाड़, अगर मेरा, मेरा कहना ये है कि यार चलो ना जुगाड़ से भूल जाते कोई कॉन्सेप्ट पढ़ा है कोई लेवरेज, ईपीएस जीरो रखना है। अगर मैं बैक कैलकुलेशन से जाता हूँ कम हो सकता, इंटरेस्ट का अमाउंट निकलेगा तो डेट का तो अमाउंट निकल ही जाएगा। ये तो दिया है ना यार, डीओएल दिया हुआ है, कुछ हो सकता है क्या? देखो बता तो मैं दूंगा अभी दो मिनट में हो जाएगा, एक बार कोशिश तो करो तभी तो मजा है। क्या पूछना चाहता हूँ मेरी बात समझो। मैं कहता हूँ कि यार ईपीएस जीरो हो जाए तो बताओ सेल्स क्या होगा। नहीं सेल्स का तो बता दिया, पच्चीस परसेंट डिक्लाइन कर दो बोल रहा है, सेल्स को पच्चीस परसेंट से डिक्लाइन करो, बीस लाख माइनस पच्चीस परसेंट, तो भाई साहब सेल्स दे दिया पंद्रह लाख, ठीक है, और ईपीएस दे दिया जीरो, बीच का आप देख लेना।
वो पूछ क्या रहा है, पहले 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 समझ लो वो पूछ क्या रहा है। वो पूछ रहा है बताओ डेट का अमाउंट क्या है, और वो आपसे पूछ क्या रहा है ईपीएस जीरो, वो तो बता दिया ईपीएस जीरो, तो ट्वेंटी लैक्स पे कितना है। चलो तो कर काम करते, कैसे करना आप डिसाइड कर लो। माइनस क्या हो जाएगा वेरिएबल कॉस्ट, तो यहाँ क्या जाएगा हमारा कंट्रीब्यूशन, दिया है कि कंट्रीब्यूशन दस लाख, तो वेरिएबल कॉस्ट कितना हो गया हमारा, यहाँ तक तो हम चले गए। माइनस क्या करते हैं इसमें से, फिक्स कॉस्ट क्या दिया है, नहीं। ईबीआईटी दिया है क्या, यस। ईबीआईटी से काम हो जाएगा हमारा, क्या यूज करेंगे डीओएल, कितना, ये कितना आ गया चार लाख, तो ये कितना हो गया छः लाख। यहाँ तक तो हम बहुत सही गए। माइनस क्या करोगे इंटरेस्ट। अब दिक्कत ये इंटरेस्ट का अमाउंट दिया है क्या, नहीं, कोई बात नहीं। तो अब क्या आ जाएगा ईबीटी। अब प्रॉब्लम क्या है बेटे, अब यहाँ दिक्कत में हम फंस गए कि अब आगे कैसे जाए, तो हमको कोई ना कोई लेवरेज चाहिए। तो अब उन्होंने कहा कि ये जो पच्चीस परसेंट दिया है ना, वो चाहता है कि आप पहले कंबाइंड लेवरेज निकालें। उसके लिए इंफॉर्मेशन दिया है कि change in EPS divided by change in sales. तो चेंज इन ईपीएस, ईपीएस पहले कितना था जो भी रहा होगा, लेकिन वो बोल रहा है कि ईपीएस पूरा उड़ जाएगा। मान लो ईपीएस पहले चार था तो अब जीरो हो जाएगा, परसेंटेज कितना हंड्रेड परसेंट। तो चेंज इन ईपीएस हंड्रेड परसेंट हो जाएगा अगर आप सेल्स को कितने परसेंट से, पच्चीस परसेंट। तो डीसीएल निकल गया कितना, फोर। डीसीएल को यूज कर सकते हो, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआई। हाँ सिर्फ बीस लाख की, ये सिर्फ जो इन्फॉर्मेशन दिया है सिर्फ डीसीएल ने। तो ये कितना आ गया भाई इंटरेस्ट डेढ़ लाख, ईबीटी कितना आ गया ढाई लाख। और क्या इसका इंटरेस्ट का रेट मालूम है हमको, सिक्सटीन परसेंट, तो डेट तो निकल गया आपका लाख, ठीक है। नाइन कितना रहा डेट, nine three seven five double, ये तो आ गया हमारा डेट, ठीक है। अभी नीचे जाएँगे, टैक्स का रेट दिया है क्या पचास परसेंट, एक लाख। तो अब यहाँ क्या आ गया हमारा अर्निंग आफ्टर टैक्स एक लाख पच्चीस हजार डिवाइडेड बाय नंबर प्रेफरेंस शेयर है नहीं है एक लाख, ईपीएस आ गया वन पॉइंट टू। तो एक मिनट के लिए मुझे भी ऐसा लगा था कि वो बोल रहा है कि सेल्स कम होगा तो बताओ उस पर ईपीएस क्या होगा, नहीं उसके लिए सेपरेट ब्रैकेट लगा दिया, यहाँ खत्म कर दिया, वो दोनों के लिए था।
जरूरत ही नहीं पड़ी। नहीं नहीं निकालना, उसने यहाँ बोल दिया बीस लाख पे निकालो पूरा की पूरा काम, बस। कैलकुलेट द ईपीएस, इसको मैं उड़ा दूँ एक बार। Calculate the EPS and amount of debt of the company if पच्चीस परसेंट डिक्लाइन इन सेल्स। तो सर समझ में ये आ रहा है, यहाँ ब्रैकेट क्यों लगा है उसने बताओ, ये ब्रैकेट का मतलब क्या समझ रहे हैं? ये जो ब्रैकेट लगा है सेल्स रेवेन्यू है, बीस लाख पे ही डेट का अमाउंट निकालना, बीस लाख पे ही ईपीएस निकालना। अब डेट ऐसा है, शब्द पढ़ने में हमसे गलती है, उन्होंने भी क्लियरिटी से नहीं दिया ना यार। चलो तो निकाल भी लेते तो नंबर नहीं कटता, कोई दिक्कत। Question number forty four, T Y K five, T Y K five नहीं सिक्स, सिक्स टी वाई के। बड़ा क्वेश्चन देख, थोड़ा प्यार से करते इसको कर करेंगे भाई। बैलेंस शीट दिया है, <clears throat> बैलेंस शीट में इक्विटी कैपिटल है, डेट है, रिटेन अर्निंग है और करंट लायबिलिटी है, नेट फिक्स एसेट है, करंट एसेट। और सेल्स दिया है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस मतलब वेरिएबल की फिक्स, साठ हजार डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन फिक्स। तो बताओ एक बार, तीन चालीस में वेरिएबल कितना, एक बीस में से साठ हजार, तो मतलब साठ हजार, साठ हजार क्या हो गया हमारा वेरिएबल, तो जो आएगा उसका नाम है कंट्रीब्यूशन, तो अस्सी, और फिक्स कितना हो गया साठ, तो ईबीआईटी आ गया हमारा, ठीक है, ये तो समझ। उसके बाद इंटरेस्ट है, ईबीटी है, टैक्स है, अर्निंग आफ्टर टैक्स। हाँ, क्या रहा DOL, degree of financial leverage, combined leverage at current level of sales, all operating expenses other than depreciation variable, वही हमने भी माना। फिर लिखा टोटल एसेट रिमेन सेम होगा, अगर सेल्स बढ़ जाता है बीस परसेंट से या सेल्स डिक्रीज हो जाता है बीस परसेंट से, तो ईपीएस क्या आएगा न्यू सेल्स। वैसे डीसीएल से ही निकाल सकते हैं, आईसीएआई ने स्टेटमेंट बना के किया। हाँ बस होमवर्क। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, टी वाई के सेवन। क्या ये क्वेश्चन देखा देखा लग रहा? हाँ दिख गया। टोटल एसेट टर्नओवर रेशियो याद है? एसेट टर्नओवर ये वाला अच्छा forty six forty six forty six मतलब टी वाई के एट, ये तो बनाएँगे यार, ये वाला क्वेश्चन नहीं, और ये आता है, बहुत बार आया हुआ है। हाँ जी, ये पक्का बनाएँगे। ऑपरेट आपको निकालना तीन leverages, situation one two plan A B. चार हज़ार और एक्चुअल प्रोडक्शन कितना है? पचहत्तर परसेंट, मतलब कितना यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहे हैं? तीन हज़ार इंटू पचहत्तर परसेंट, तीन हज़ार, चार हज़ार इंटू पचहत्तर, तीन हज़ार। सेलिंग प्राइस दिया, वेरिएबल कॉस्ट दिया। सिचुएशन वन में फिक्स कॉस्ट पंद्रह हज़ार या फिर बीस हज़ार, और प्लान भी अलग अलग है, इक्विटी डेट, इक्विटी डेट तो बनाना, ये क्वेश्चन आता है। मुझे इनकम स्टेटमेंट सबसे पहले बनाना, कितना इनकम स्टेटमेंट बनेगा? चार, one two A B A B, और फिर लेवरेज निकालना। हाँ। हाँ ऐसे कर लो, या तो इसमें दो कर लो या इसमें दो कर लो, एक ही बात है। दो आएगा क्या? ये सिचुएशन वन कर लूं इसको और ये सिचुएशन टू कर दूं। अभी ठीक, इसमें ए बी ए बी एक ही बात है, आप जैसे चाहो वैसे कर। चलो आओ, सबसे पहले लिखेंगे सेल्स। सेल्स तीन हजार इंटू तीस क्यों होगा? चार हजार इंटू तीस, ऐसा वहां दिमाग चल जाता है एग्जाम में। तीन हजार इंटू कुछ भी हो सकता है एग्जाम। तीन हजार इंटू सीरियसली बोल रहा हूँ, जो यहाँ नहीं सोचे ना वहाँ वहां सोचते हाँ यार चार हजार की तीन हजार।
माइनस क्या करोगे? वेरिएबल कॉस्ट कितना परसेंट? पंद्रह रुपये पर यूनिट। कंट्रीब्यूशन ठीक है, माइनस क्या करोगे? फिक्स कॉस्ट। सिचुएशन वन में कितना है, सिचुएशन टू में जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा? ठीक है, नहीं कैसे बोल सकते, सॉरी तो बड़ा कर दूँ। बीस हजार, बीस हजार, पच्चीस, माइनस क्या होगा? ध्यान से बताना, ए का बता दो पहले, प्लान ए में कितना, क्या आ गया? ए बी टी बाईस हजार, तीस हजार, चौबीस हजार, चौबीस हजार। टैक्स की ज़रूरत यही निकाल लेते, क्या निकाल रहा है? डी ओ एल। फॉर्मूला क्या है? कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय सबका निकाल, कंट्रीब्यूशन मालूम है। फिर ऐसे ही क्या करोगे? एफ एल मतलब रिवीजन बहुत टाइम पास क्वेश्चन।
कैसे? टाइम पास। हाँ ये टी वाई के, टी वाई के टेन ही तो है यार। हाँ इससे पहले एट था तो नाइन नहीं होगा, नाइन कहीं पहले कर लिया होगा सर, देख लेंगे। Question number forty seven, operating leverage दिया है, कंबाइन भी दिया, टू इस टू वन मतलब टू बोल दो। फिक्स कॉस्ट दिया हुआ है एक्सक्लूडिंग इंटरेस्ट, और अगर एक्सक्लूडिंग इंटरेस्ट नहीं लिखा होता तो हम एक्सक्लूडिंग ही मानते। सेल्स दिया है आठ परसेंट डिबेंचर है, इक्विटी शेयर, टैक्स रेट। सबसे पहले क्या निकालना है? फाइनेंशियल लेवरेज, तो ऐसे ही निकल जाएगा। दूसरा पीवी रेशियो, वैसे निकल जाएगा, contribution divided by sales. EPS वो तो बनाना पड़ेगा। चलो कर ले, क्या कर लेते, कर लेते। सबसे पहले एक काम करते ना, इनकम स्टेटमेंट बना, बना ही लेते, शॉर्टकट मारने। सेल्स ट्यूशन की बी आई टी कल क्लास नहीं किया था। कंट्रीब्यूशन माइनस क्या करोगे? फिक्स कॉस्ट, ये आ गया ई बी आई टी, कुछ तो दिया है, फिक्स कॉस्ट दिया है थ्री पॉइंट फोर, माइनस क्या करोगे? इंटरेस्ट, इंटरेस्ट निकल जाएगा thirty point two five into आठ, two point four two, E T आ गया। टैक्स, टैक्स का रेट कितना है? थर्टी परसेंट। यहाँ जो आएगा वो क्या आएगा? E T divided by number of shares, number of shares कितने? पॉइंट फोर, तो यहाँ क्या आ जाएगा?
अच्छा। क्वेश्चन कंपैरेटिव, कोई भी लेवरेज यूज ऑपरेटिंग कीजिए या कंबाइन कीजिए, सब सारी चीज़ें निकल जाएगी। पीआईडी कितना है? पीटी निकल जाएगा फिर तो। Nine point six eight, six point seven seven six, ये आ गया वन पॉइंट नाइन नाइन थ्री। सही है, सही। हाँ, टू ले। मुझे बताओ कि फाइनेंशियल लेवरेज 1.25 है,
हाँ।
सेल्स 50 लाख है, ठीक है। कंट्रीब्यूशन कितना आ रहा है इसमें? छः लाख अस्सी हज़ार दिया कंट्रीब्यूशन, इसमें छः अस्सी दिया, छः अस्सी कैसे है?
फॉर्मूले से है।
टी वाई के लिए लास्ट है का लास्ट क्वेश्चन, इसमें तो गलती हो ही नहीं सकती। नहीं, हमारी बुक का लास्ट नहीं। क्वेश्चन नंबर 48, अ, पाँच फर्म दे रखा है। चेंज इन रेवेन्यू का मतलब क्या है? सेल्स। और चेंज इन इनकम का मतलब ऑपरेटिंग इनकम, मतलब ईबीआईटी। और ये क्या है? चेंज इन, तो चेंज इन ईबीआईटी और चेंज इन सेल्स कुछ था ऑपरेटिंग, और change in EPS divided by change in sales combine. अगर ऑपरेटिंग और कंबाइन निकल गया तो क्या फाइनेंशियल निकल जाएगा? क्या पूछा ही नहीं, हो जाएगा। वाह, इसमें तो आंसर भी दिया। क्वेश्चन नंबर 51 पे सेल्स दिया है, वेरिएबल कॉस्ट दिया है और फिक्स कॉस्ट भी दिया है, और 10 लाख का 10% इंटरेस्ट भी निकल जाएगा। शेयर कैपिटल दिया, operating financial, return on investment ROI का फॉर्मूला बोलो, वो भी हो जाएगा। कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है? 20 लाख, ईबीआईटी निकल जाएगा। अगर सेल्स इंक्रीज हो जाएगा 6 लाख से तो नया ईबीआईटी निकाल देंगे हम। हाँ, पैसा कितना लग रहा है? 80 लाख, और सेल्स कितना आएगा? 90 लाख। वेरिएबल कॉस्ट है 60%, fix cost other than interest मतलब ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट हो गया 10 लाख, टैक्स का रेट है 30%, और फंड का अरेंजमेंट हो रहा है 4 लाख इक्विटी शेयर 10 के हिसाब से और 40 लाख का 12%, और एक इनकम स्टेटमेंट बनेगा, उससे हम ऑपरेटिंग फाइनेंशियल और कंबाइंड लेवरेज निकालेंगे और ईपीएस भी निकालेंगे। फिर बोला ऐसा ईबीआईटी बताइए ईपीएस 4 हो या फिर 2 हो या फिर 0।
यार वो फॉर्मूला था ना, E B I T minus interest, फिर क्या करते थे, one minus tax divided by N. ये तो एक फॉर्मूला पता है आपको। बस पहली बार में यहाँ क्या कर देना चार, फिर कितना रख देना दो, फिर कितना रख देना जीरो, और इसको ले लेना एक्स। इंडिफरेंस था, याद करो, ये फॉर्मूला पता है इंडिफरेंस में यूज करते हम तो उसमें किए ये कैपिटल स्ट्रक्चर में। वक एक नोट लिखो, हाँ जी, ट्वेंटी के साथ मान लो ये last question, if preference share capital is given, अभी तक प्रेफरेंस शेयर कैपिटल था नहीं, तो डिविडेंड आ जाएगा तो डीओएल का फॉर्मूला चेंज हो जाएगा, और डीओएल का फॉर्मूला अब होगा कॉन्ट्री ईबीआई, वही रहेगा, मतलब मैं पेज का यूज करवा रहा हूँ। डिग्री ऑफ फाइनेंशियल लेवरेज ये बदलेगा, ईबीआईटी ऊपर रहेगा लेकिन ईबीटी रहेगा, लेकिन इसमें से और एक फिक्स कॉस्ट है ना, minus PD divided by one minus tax का लॉजिक मैं बता चुका हूँ, वन माइनस टैक्स। अब बताओ कंबाइन बदलेगा कि नहीं बदलेगा? तो D C L A C two नहीं बदलेगा अगर ऐसे कर रहे थे। दूसरा क्या है, contribution divided by EBT minus PD divided by one minus tax. अब इस क्वेश्चन को कर लेते हैं आखिरी, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल वाला एक क्वेश्चन तो, तो देखो क्या क्या है आपके शेयर कैपिटल है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, डिबेंचर, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया हुआ दो लाख अस्सी, बैक कैलकुलेशन से ईबीआईटी तो निकाल ही सकते। Operating expenses including depreciation ninety eight, ninety six eight hundred of EBIT, जुगाड़ लगाना पड़ेगा भाई।
इक्विटी डिविडेंड कितना दिया है? पंद्रह परसेंट। मार्केट प्राइस क्या है? तेईस। ये तो सब प्राइस अर्निंग रेशियो वगैरह कुछ मांग रहा होगा उसके लिए। ये यहीं से हमारा काम होगा। हमसे मांगा क्या? ऑपरेटिंग एंड फाइनेंशियल। और क्या मांगा है? कवरेज रेशियो। कवरेज रेशियो याद है? और क्या मांगा है? अर्निंग यील्ड। और क्या मांगा है? प्राइस अर्निंग। और क्या मांगा है? Fund flow. Fund flow में कुछ नहीं, प्रॉफिट में डेप्रिसिएशन है। सवाल ये है कि हम एक इनकम स्टेटमेंट बना सकते हैं क्या? पैट मालूम है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकल सकता है क्या? प्रॉफिट बिफोर टैक्स को प्यार से ईबीटी बोल सकते हैं। कोशिश करो, होगा होगा। कंट्रीब्यूशन से तो स्टार्ट कर सकते हो, एटलीस्ट कंट्रीब्यूशन से स्टार्ट कर दीजिए। आओ करें। तो सबसे पहले कंट्रीब्यूशन से स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि वो हमको लगता है। ऐसे माइनस क्या करते हैं हम लोग? फिक्स कॉस्ट कितना है? नहीं दिया ना यार। तो ninety six eight hundred fix cost होगा, है ना? लिख दूँ क्या भाई? डेप्रिसिएशन नाइन्टी सिक्स एट हंड्रेड है तो डेप्रिसिएशन फिक्स कॉस्ट है। फिर क्या लिखेंगे हम लोग? ईबीआईटी माइनस क्या करोगे? इंटरेस्ट। इंटरेस्ट बताओ, सात लाख का बारह परसेंट, एटी फोर थाउजेंड। फिर क्या आ गया? ईबीटी टी तो निकल गया। चलो फिर जब कर ही रहे तो पूरा कर लेते। टैक्स तो यहाँ क्या आ गया? अर्निंग आफ्टर टैक्स जो दिया हुआ है कितना? दो लाख अस्सी हज़ार, जो कि कितना परसेंट है? सत्तर परसेंट। चार लाख ये आ गया, तो ये कितना जाएगा? फोर एटी फोर। तो क्या हमको ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस की ज़रूरत है? अगर आपको पूरी इनकम स्टेटमेंट बनाना है सेल्स से तो लगेगा, पर मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फोर एटी फोर और नाइन्टी सिक्स एट हंड्रेड।
पाँच लाख आठ सौ। अगर और ऊपर जाना है तो ज़रूरत पड़ सकती। यहाँ तक ठीक है? नहीं नहीं, वो बोल रहा है ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है। ईबीआईटी का 1.5 डेढ़ गुना ऊपर लिख सकते हैं हम लोग। ठीक है, अब आगे करो, अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया दो लाख अस्सी हज़ार। टैक्स आ गया तो इसके बाद प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस करेंगे। पीडी, पीडी कितना है? पचास हज़ार। पाँच लाख का दस परसेंट, तो ये कितना आ गया? दो लाख, दो लाख तीस हज़ार। और इसमें नंबर ऑफ शेयर्स पता है क्या? अस्सी हज़ार। ईपीएस आ गया, ईपीएस कितना आ गया? इक्विटी वाले को डिविडेंड भी दे रहे हैं क्या? खैर ईपीएस तो निकालना ही पड़ेगा। कितना आ रहा है ईपीएस? ये क्या आ गया हमारा ईपीएस। अब क्या क्या मांगा है मुझे बता। One point operating and financial निकल गया। अब कवरेज रेशो अगर थोड़ा बहुत भी याद है, कवरेज रेशो कैसे निकाल? पहले प्रेफरेंस डिविडेंड कवरेज रेशो तो क्या हो जाएगा? दो अस्सी डिवाइडेड बाय पचास हज़ार। अब इक्विटी के लिए सोच लिया ना तो मान लो two lakh thirty thousand divided by equity dividend दिया है पंद्रह परसेंट, आठ लाख का पंद्रह परसेंट, तो एक लाख बीस हजार ऊपर आ जाएगा और यहाँ कितना जाएगा? दो लाख। ये कितना आया? प्रेफरेंस डिविडेंड कवरेज रेशो, नहीं प्रेफरेंस डिविडेंड कवरेज दो लाख अस्सी हजार डिवाइडेड बाय पचास हजार, फाइव पॉइंट सिक्स। और equity dividend coverage ratio one point, ये वाला लिवरेज सही तो निकाला है, ऑपरेटिंग एंड फाइनेंशियल की गड़बड़ है, सही होगा।
हम्म। मैं बस ये कह रहा हूँ कि कंबाइन जो निकाला आपने फाइनेंशियल लिवरेज वो कैसे निकाला जरा बताओगे एक बार, अभी शक हो रहा है मुझे। Minus PD one minus tax. हे भगवान, मुझे तो भी लग रहा था कि कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए, मतलब वो नोट को तो उड़ा दिए सर।